इतिहास गवा है केवल सूर्पनकह ऐसी पापा की परी थी जो उड़ सकती थी पर आज की कुछ परियों ने सूर्पनकह को भी पीछे छोड़ दिया है क्योंकि ये ना केवल उड़ती है बलकि उड़ा देती है मजा आया तो आओ यार एक बर फिर से इनको स्कूर्टी में बैठाते हैं और भलाल देप का रत बनाते हैं और हाँ ये वीडियो सरफ एंट्रेटेंवन परपस के लिए है तो किरपा कर इसे दिल पर ना ले और वीडियो अच्छी लेगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें अगर रामदेब बाबा परधान मंत्री थे तो इस हिसाब से उस टेम तो दीपकला राष्टपती रहोगा नहीं अरी मेडम क्या गोल्चा हाइच स्कूल से पढ़ी हो जहां रामदेब बाबा को देश का पहला परधान मंत्री कहा जाता है नहीं मतलब सही में यार कुछ भी बोल दो मतलब हम क्या अब इस भाई को देख लो कैसे इस परी को स्कूटी सिखा रहा है अब आप बोलोगे स्कूटी तो बंद है स्कूटी बंद रही है भाई समस्दार है उसको अपने दुकान का खयाल है वो अपना गुल्लक नहीं फुड़ाना चाहता है क्योंकि परीओं के हाथ में चालू स्कूटी सुदर संग चकर के बराबर होता है और जब पापा की परीओं को स्कूटी कोई नहीं सिखाता ना तब पापा की परिया खुद ऐसे लकड़ी का काठी का घोड़ा खेल लेती है देख रहे हो उस कूटी कैसे चीखे निकाल रहा है पर इनको कोई लेना देना नहीं नहीं भाई मैं सही बता रहा हूँ आज ये घोड़े की दुम तोड़ के मानेंगी अरी मैडमों ये वो घोड़ा नहीं है जो तुम समझ रही हो सवारी नहीं उतार रही है पापक की परिगर इकसा फस गया है परियां खीच रही है आपको क्या लगा? वो सवारी उतार रही है? नहीं भाई नहीं मतलब आप ही बताओ सरकार पागल है न मतलब जहाँ गाड़ी चल रही है रोड वहाँ बनाना चाहिए ना खामाखा गलत रास्ता बना दिया असली रास्ता तो खेत में है बताओ परोना भी गया नहीं है लोग के रहे हैं हमारी गॉवर्मेंट के रही है सब लोग हमें केरें आपने मास्क के क्यों नहीं लगा मतलब कुछ भी बोल दो नहीं मेडम पूरी दुनिया तो पागल है एक तुम ही समझदार हो बढ़ी आई लिपस्टिक बिगड़ जाएगी अब इस परी को देख लो इसको नॉर्मली स्कूटी घुमाना था पर मैडम से वो भी ना हुआ अरी मैडम स्कूटी चला रहे हो कि गेंडा जो तुमसे मुड नहीं रहा है और मैडम जब आपसे गेंडा नहीं चलता तो जरूर है इसकी सवारी करना देख रहे हो कैसे पापा की परी की कार पराय मर्द को छेड़ के भाग रही थी पढ़ गई ने दुकान पिलात और छेड़ो नई मतलब सही में यार इनकी कार और स्कूटी भी इनकी तरह ही होती है हम ऐसा एटिट्यूड में सिर्फ पुरुष चोर नहीं होता महिला भी जेबकत्री हो सकती है बताओ देख रहे हो इस परी को कैसे हेलमेट चुरा रही है नहीं मतलब सही में मेडम तुम्हें चुराने को और कुछ नहीं मिला क्या जो हेलमेट चुरा रही हो अरी मेडम तुम एक बात बताओ तुम परी हो कि जेब कत्री बड़ी आई जेब कत्री सी ये यूँ ही खुश नहीं है इन्होंने पहली बार सही जगे गाड़ी चलाई है वो इसकी खुशी मना रहे हैं बताओ अगर ये हमारे साथ हो जाएना तो हमारे प्राण दस बार यमराज के पास होकर वापस आजाएं और इनको देखो ये तो होली डे मना रहे हैं बताओ नहीं मैडम सही में तुमने बहुत बड़ी जग जीत ली तो एर हर बार की तरह इस बार भी जाते जाते एक डांस वाली वीडियो देखी लेते हैं अरे कैसे मेडम धर्ती में छेद करोगे तूफान उठाओगे क्या नहीं बता दो नहीं मतलब सही मेर इतना भयानक डांस कोन करता है यार नहीं बाई मैं सही बता रहा हूं इस डांस को देख करना अच्छे-च्छे कि छाती भराए तो बस भाई लोगो आज की इस वीडियो में इतना ही उमीद है ये वीडियो आपको अच्छे लगी होगी और दोस्तों वीडियो अच्छे लगी तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेर करें और यार हमारे जटपट गयान के इंस्टा हैंडल को फॉलो करना ना भूले लिंक आपको करें तो दोस्तों मिलते हैं आप से अगली वीडियो में और दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का एक बर फिर से धन्यवाद